हाई एविवान गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे और वेलकम टू मैंनी व्लॉग फ्राइडे का डे है और एप्रॉक सेवन ओक्लॉक के आसपस का टाइम हो रहा था सब अभी सोई हुए थे और मेरा थोड़ा सा पानी वानी पीना और थोड़ा इदर उदर घूमती हूं ना मैं ब्रश वरिश करना यह सब निपट चुका था तो आ गई थी अब मैं जाडू ल मन करता है फिर थोड़ी फ्रेश वाइप साने लगते हैं तो इसलिए आज कर मैं मौनिंग में नहा लेती हूं और यहां पर बस में जाडू लगा रही थी मौनिंग के अभी सब सोई हुए थे दीर दीर सब का उटना स्टार्ट होगा और फिर चीज और फैलनी स्टार्ट हो सब्सक्राइब करते हैं तब तक थोड़ा और फैले का घर बर ठीक है जितना हो सकता है ना मैं इस टाइम पर मतलब सेट कर देती हूं जो नीड़न नहीं होता कि हाँ रख दिया तो अब दुबारा यह यूज नहीं होगा तो फिर मैं सेट करके रख देती हूं और उसके बा जाड़ो पगेरा मेरी लग चुकी थी को भी पानी दे दिया था फिर धूप लगती है ना तो फिर खराब होने लगते हैं अगर उस टाइम पर पानी दोंगे तो या तो आपको मॉनिंग में देना होता है या फिर इवनिंग के टाइम और उसके बाद मनीश उट गए थे और लेकर आये थे मिल्क आजकर मैं नाइ लेकर आगे थे मगशन अचाझा है तो या आप खाए लने म्हें तो मैं खुझा कर गया थे तो मैं भी घ्योड़िए ओर वस्ते तो पूरह वेस्त है कि या जनी में तो छाने में मैं उसकी खाने कश़्यी Σाबू normaal wnε कले मूद्ट कर लिए से हैं कि मूझ सब्सक्राइज का मैंने वाश करके रख दिये थे और उसके बाद पर यहां पर बनने के लिए रखी थी मैंने टी काफी बार मैं इनको भी बोलती हूं कि आप भी टी चोड़ करके मौनिंग में इतली जब तक इतनी ज्यादा गर्मी चल रही है तब तक फ्रूट्स खालो बट उनको बैटी तो तो उनको टी बना करके मैंने दे दी थी जाड़ो मेरी लग गई थी अब मैं थोड़ा सा फ्री थी तो मैंने का चलो मैं नहा करके आती हूं बट नहाने से पहले थोड़ा सा वाश्रूम वगएरा क्लीन जो करना होता है उसको निप्टा लेती हो नहीं तो फिर वाश्रूम मतलने धाना ही होता है उसके बाद तो यह बेसन था यह मैंने डाल लिया था यह हार्पिक मने लिक्विड़ी से है और वो काफी थिक होता है हार्टपी की से जादा बेटर है तो उसे मैंने बेसं बगए रखेंगे चली थी नहाने के लिए अभी उनकी टी चल रही थी और मैं नहा करके आ जाती हूं और उसके बाद यहां पर närहा लिया था तर अब remake मनीश को बिर मेंresseा साथ के साथ स्किन केर करने के लिए सबसे बहले जब था रहा था अगर तो अज उसाङरी चूजिए करने के अब the खरे तो बहुत उचा लगता है तो अभी rose water मेरे पास है बट मैंने फ्रिज में नहीं रखा हुआ था तो मैं toner apply कर लेती हूँ क्योंकि ये glow toner है तो जब तक और इसकी na expiry भी pass में आने वाली है तो मैंने सोचा कि पहले इसको finish कर देती हूँ देन फिर मैं दूसरा वाला जो rose water है वो start कर दोंगी नहीं तो फिर बेस्ट हो जाएगा ना अगर expiry date आने वाली है विल्कुल लास्ट ही मन्त है आई थिंग और उसके बाद फिर skincare वैरे मैंने कंप्लीट कर ली थी जो लिप्स पे टिंटी यूस करती हूँ वही कर रहा था और उसके बाद जो लास्ट होता है ये हलका सा डियो मु नहीं हो जाती है क्योंकि फैन नहीं होता वहां पर तो पांच मिनुट फैन के नीचे आकर बाट गई थी ताकि जो है रहा हो जाए और हैर काफी जल्दी मेरे ड्राय हो जाते हैं क्योंकि बहुत जादा मतलब शॉट भी हैं तो फिर नहा चुकी थी हैर वाश मेरा हो गया थ पर यहां पर मैंने दीरयो लगा दिया था और उसके बाद मै ने अपने लिए फूल बाट तो अब कर आय थे और मैंने नहीं था मैंगो नहीं था पाले का बबहुत जो तो उसमें थ्री मैंगो स्थें तो मतलब 400 ग्रैम्स या 350 ग्रैम्स के असपस रहा होगा और खटा भी बहुत था जो कि मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था खाने में अच्छे नहीं होगे, मैंको थोड़े मीठे मीठे फ्रूट्स तो देकाएग से घंच्छा में अगाई मैं बार बार इसलिए दिखाती भी हूँ कि अगर एक सिंगल परसन एक सिंगल वीवर भी मेरे से इंस्पायर होकर के मौनिंग में अगर फूट्स खाने स्टार्ट कर देगा ना तो मतलब काफी ज्यादा आपको है अपनी हेल्थ में इंप्रूवमेंट लगेगी गाई अगर कर सकते हैं तो जरूर करना मौनिंग में एक बड़ी प्लेट भर के आपको फूट से अपनी मौनिंग स्टार्ट करनी आपकी हेल्थ के लिए बहुत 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 अच्छा होगा आपको कितनी सारी प्रॉब्लम चल रही होगी ना उसमें आपको बहुत रिलीफ मिलेगा ज अब सेकेंड टाइम जब दुबारा कजन आई थी ना तो उसने भी मतलब वही रेगुलर फूट पे आ चुकी थी मिला थोड़ा सा ही खाती है वह लेकिन उसने भी स्टार्ट कर दिया था टी उसने मौनिंग की छोड़ दी और उसको काफी अच्छा फील होता उसने मुझे मैं आप सब को बोल भी हूँ अगर आप स्टार्ट कर सकते हो ना मौनिंग में फूट्स खाना तो ज़रूर से स्टार्ट करना अगर आपको सोटेबल है तो उसके बाद फिर फूट्स बगेरा खाए और मेरी कुकिंग की जो ड्यूटी है वह स्टार्ट हो गई थी तो आज म है वह बन जाएगी और उसके बाद फिर मनीश अपना मैं अपनी कुकिंग कर रही थी मनीश भी अपना नहाध हो कर के आ गए थे और अपनी शर्ट को प्रेस कर रहे थे यहाँ पर वो भी रेडी वेडी हो गए थे उन्होंने अपना ब्रेकफस्स पगेरा कर लिया था और यहाँ पर बैठे हुए थे मुझे लास्ट टाइम की याद आगी वाइट कलर की वो सॉक्स पहन रहे थे लास्ट टाइम क्या हुआ था कि बेटू की स्कूल की भी जो सॉ पहने जारें पहने जारें और बच्चे की शॉक्स तो टाइट तो इनको होगी कहते है यार मता नहीं यह सॉक्स मेरे को चड़ क्यों नहीं रही तनी छोटी कैसे हो गई है यह वाश करने के बाद मैंने पास जाकर मैं भी अपने उस ताइम ना फूट्स खा रही थी मैंने दिहान नहीं दिया मैंने पास जा करके देखा मैंने का कैसे आएंगे आपको बेटू के सॉक्स पहन रहे हो तो वही फिर आज वाइट कलर के सॉक्स थे ना तो मुझे हसी आ गई थी तो कुछ मतलब होती है ना ऐसे मैमरीज हम याद करके थोड़ा हस लेते हैं मुझे अच् अच्छेटे इसमें टमैटो के आए हुए थे जब क्यूंकि ना लेड नहीं है इसके ओपर मैं प्रेट रखके पीस लेती हूं तो हलके फुलके जब टमैटो जादा होते हैं तो च्छेटे बाहर आ जाते हैं तो फिर गंदी सी हो रही थी तो मैंने का साथ के साथ इसको भी तो मैं अपनी अपरेंट ढूंड लोंगी तो आज मैंने कुकिंग करते वे मुझे आपरेंट जो थी वो मिल गई थी तो मैंने आज आपरेंट पहन करके कुकिंग करी थी सबजी तो बन चुकी थी आटा लगाते वे मिली थी तो याद आई थी मतलब तो मैंने आटा लगात कि लिए संडे को मैं ले कर आई थी फिर मेरा देखना ही नहीं हुआ तो वैसे तो मैं यह रिंग वगएरा नहीं पहनती हूं बट ले आई थी उसे मेरा मन करा था तो यह इस टाइप का था मजब डियॉल स्टोन टाइप में थे तो मैंने सिंगल कर भी इसको पहने थे और डब का टाइम हो गया था और एप्रॉक्स पॉने साथ बजे का टाइम हो गया था बट स्टिल संजो था वो दिख रहा था उपर अभी हम गए थे तो इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी बहुत मसा आ गया था उपर आज हम गए थे क्योंकि बाहर बालकनी में कपड़े बगएर उड़ रहे थे तो हमें था कि आज हावा चल रही है चलो ऊपर थोड़ी दिर होकर के आते हैं और आप सब को भी अच्छा लगेगा मैं आज उपर लेकर कर आई हूं क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं चछत में लेकर कर आई थी ना मतलब चछत में मैं आई थी आती रहती हमारा डिनर वगेरा हो जाता है तो हम वाक करने के लिए आते हैं उपर बट मैंने उपर आकर के थोड़ा सा रिकॉर्ड कर रहा था तो तब से सब का कॉमेंट मुझे आ रहा था कि आप बाहर भी निकलते हो तो थोड़ा सा रिकॉर्ड किया करो तो फिर अभी मैं चछत उड़ रही थी क्योंकि अभी बारिश बगेरा होई नहीं है तो हवा के साथ डस्ट भी काफी चल रही थी थोड़ी आंधी सी चल रही थी बोल सकते हो तो यहाँ पर मैं बैड गई थी बेटू के साथ थोड़ी सी मस्ती भी कर रही थी और हमने काफी इंजॉय करा और देखो बेटू मेरे को यहाँ पर घुमा रही थी उसके साथ तो और कोई है नहीं तो वो सारा दिन फिर मेरे साथ ही लगी रहती है मुझे ही खिलाती है चीडिया और कबूतर उड़ी है सब गेम मुझे रात को बठा करके खिलाती है अभी जब से उसकी वेकेशन चल रही है क्योंक मतलब बैट टाइम पर थोड़ी देरी स्टडी करती है वो जो उसका होंबक बगेर है हॉलिडे उसके बाद फिर मुझे यह सारे गेम खिलाती है रात को बठा करके और बस इसी के साथ आज का ब्लॉग में यहीं पर एंड करती हूँ आई होप आपको यह ब्लॉग अच्छा लगाओगा